सभी दोस्तों नवस्कार मैं आप लोगों को मेरे यूटूब चैनल माई रियल लाइफ 98 से बताना चाहतूं जब बारिस का मोसम आता है तो पानी वैसे भेह जाता है लोग उस पानी की कोई कदर नहीं करते तो आज सुबह हमने देखा बारिस आई अच्छी बारिस थी यह दे पानी भेह रहा था तो हमने देखा यह पानी वैसे मतलब की रस्ते से होके वैसे भेह जाता है कोई काम नहीं आता मतलब की हम वैसे तो एक एक बूंद के लिए तरस्ते हैं एक बूंद के लिए तडबते हैं कि पानी हो पानी हो पेड़ पोदे वैसे सूख जाते हैं तो हमन तो इस पानी को बैता देखके हम लोगों नहीं यहां पे एक मतलब की पानी को रोका, पत्थर लगा के, फिर इस पानी को हमने हमारे खेत में भेजा, इस खेत में जाने से हमें फाइदा हुआ, कि हमें दुवारा पानी देने के जड़त नहीं है, पड़ेगी, फिर यह देखो, पानी जा रहा हुआ है, यह तो, यह हमारी मेरी सिष्टर है, जो पानी को मतलब एद्जस्टमेंट, इसको फालतू में नहीं भेहने दे रहे हैं में यो पूरा पानी हमारे खेत में आ तो, यह भर गया, मतलब की यह पानी वैसे स्टेज होता हु लोड पे भैज आता, किसी के काम नहीं आता, यह पूरा पानी देखी आप, यह देखो आ रहा है, जब से बहुतते जा रहा था, यह देखो कैसे गड़्या पड़ गया, पाने के उज़से, अब देखो, यह पूरा पानी अब यूज आएगा, हमारे खेत में, वैसे हमारे यह पानी ठीक ठाक है, बट फिर भी देखो, यह पानी वैसे भैज आता, अब पूरे खेत में भर चुका, अब यह भर गया, तो हम अब इन पेड़ों में पानी देने की जरुत ने पड़ेगी बाद में, अब कम से कम 10 दिन तक, इनमें नमी बनी रहेगी, क्यों गर्मी का मोसा में वैसे भी पेड़ों को पानी जरुत है, हम इंसानों को कितनी जरुत पड़ती है, उतनी इनको जरुत पड़ती है, यह देख लीजे आप, कहां तक पानी भर चुका, तो सिर्फ मैं इस वीडियो से यही संदेज देना चाहता हूं, आप लोगों को, कि भैता हुआ पानी उसको रोको, उसको रोकेंगे, अपन मतलब उसको सेव करो, जब अपन को जरुत पड़ती है, तो अपन पानी पानी पुकारते हैं, और जब जरुत नहीं पड़ती वैसे भैता है, तो हम इसे रोकते नहीं है, बस यही मेरा कहना है, धन्यवाद, सिर्फ आपको इस वीडिय पानी किसी के यूझ नि आये गा मतलब कि पानी कहीं भी हो अब हमने देखा आप लोगों को में दिखाया अगर हम पानीजा रहे घुटि की हरा कि सी में आपके सामने के दो न यूज द कि आ ठीओ घंiquement पूरा खेद भर चुका यह देखो थेंक्यू धन्यवाद आपको ऐसे ही नहीं नहीं वीडियो मिलती रहेंगी और देखते रहें माई यूटूब चैनल माई रियल लाइफ 98 थेंक्स